हमें काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं हमें काले हैं तो क्या हुआ रस वाले हैं हमें काले हैं तो क्या हुआ मुह रंगने वाले हैं हमें काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं हमें तेरे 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 फाइदे वाले हैं हमें काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं हमें तेरे तेरे पाइदे वाले हैं हमें काले हैं तो क्या हुआ रसवाले हैं हमें काले हैं तो क्या हुआ रसवाले हैं तो आप देख रहे हैं गर्मियों का मज़िदार फल जामून तो जामून के बारे में आपको बताया जाएगा जामून अर्थात जावा पलम बेग्यानिक नाम कहें तो साई जाई जीयम कुमीने ना तो साई जाई जीयम कुमीने ये जामून का बेग्यानिक नाम है जामून एक सदावार बिरिक्ष है जिसके फल बैगनी और काले रंके होते हैं जामुन को दिविन घरेलू नामों जैसे जामु, राजमर, काला जामु, जमाली, बलेक वेरी आधी के नाम से जाना जाता है। प्रकिर्ती में यह अमलिय और कसैला होता है और श्वाद में मीठा होता है। अमलिय प्रकिर्ती के कारण समान्यता इसे नमक के साथ खाया जाता है। जामुन का मज़ा प्राया, गर्मियों और बर्साद के मौसम में ले सकते हैं। खास वाद तो यह है कि इसमें गुलकोज और प्रुक्टोज दो मुखे सरोध होते हैं। फल में खनीजों की संखिया अधीक होती है। अन्यप्षलों की तुलगा में यह कं कैलोरी परदान करता है। एक मध्यम अकार का जामुन टीन से चार कैलोरी देता है। इस फल के बीज में कार्भोहाइडरेट, प्रोटीन और केल्सियम की अधिकता होती है। यह लोहा का बड़ा सरोत है परती 100 ग्राम में 1-2 मिली ग्राम आईरन होता है इसमें बिटामिन B, केरोटीन, मेंगनीसियम और फाइबर होते हैं तो हम आगे समझते हैं स्वास्त के दृष्टी कौन से जामून का उप्योग जामून का प्रियोग कई सारी बिमारियों के उप्चार में किया जाता है गर्मियों के दिनों में जामून के सेवन करने से लू नहीं लगती है यहां कैंसर जैसी बिमारी की संभावना को कम करने में भी काफी मददगार है मदुमे के उपचार में इसका क्या योगदान होता है जामुन खाने से सुगर के रोगी को फाइदा होता है यह रक्त के अंदर सक्कर की मातरा को नियंतरित करता है डायविटीज के रोगी को रोजाना जामुन का सिवन करना चाहिए जामुन की गुठली बलड प्रेसर को नियंत्रित करने में काम आती है पेट की समस्या को दूर करने में पेट की समस्या को दूर करने के लिए जामुन फैदे मन्ध है रोज सुबह खाना खाने के बाद जामुन खाने से पेट साप होता है वेट के अंदर एट थन की समस्या दूर करने के लिए जामून की छाल काड़ा बनाकर पीने से दूर हो जाती है समस्या इनीमिया के उचार में जामून हमारे सरीर के अंदर पून की कमी को दूर करते हैं जिस बैक्तिके सरीर के अंदर पून की कमी हो उन्हें जामुन का सिवत करना चाहिए जामुन के अंदर केल्सिया, पोटेसिया और आइरन पाये जाते हैं जो हमारे सरीर के लोग फिरोधक छम्ता को बढ़ाते हैं यक्तित अरहाद लीबर के लिए लाव कर यदि लीबर के अंदर किसी प्रतार की समस्या है तो शुवत साम जामुन का रस नचाहिए जिसे लीबर की समस्या ठी हो जाएगी जामुन के पत्ते मसूरों के लिए फायदे मंद है यदि मसुरों के अंदर खून आता है तो जामुन की गुंठली पीसकर नमक के साथ मसुरों पर लगाने से फाइदा होता है यदि मसुरों के अंदर शूजन आ रही है तो जामुन के पत्तों को उवाल कर खुला करना चाहिए यदि मुह के अंदर से दुरगंद आ रही है तो जामून के पत्ते चवाना चाहिए पत्थरी के उपचार में जामून का कैयोगदान है यदि किसी व्यक्ति को पत्थरी की समस्या है तो जामुन के बीज का पाउडर दही के साथ मिला कर रोज खाने से पत्थरी की समस्या भी दूर हो जाती है जामुन के बीजों का प्रियोग चेहरे के पिंपल्स को हटाने के लिए भी किया जाता है पीजों को पीश कर दूद मिला कर पेस्ट बना कर सोने से पहले चेहरे पर लगाएं इससे चेहरा साप होगा हमें आसा है आप इस वीडियो को निश्ची तुरूप से पूरा देखने का प्रियास किये होंगे तो यह जामुन जाया हुआ निश्ची तुरूप से हमारे सरीर के लिए लाबदायक है और निश्ची तुरूप से आप जामुन का मजा लें तो इसी के साथ मिलेंगे नेके वीडियो में आज के लिए इतना ही